Hlw friends, आज हम बात करेंगे class 12 physics पे बहुत ज़्यादा ही most important derivation जो कि हर एग्जाम में ज़्यादातर हर साल पूछा जाता है, पतले लेंस की फोकस दूरी के लिए न्यूटन का सूत्र। ठीक है, पतले लेंस की फोकस दूरी के लिए न्यूटन के सूत्र का व्यंजक आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो यार भैया प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखना, बहुत आसानी से आपको पतले लेंस की फोकस दूरी के लिए न्यूटन के सूत्र का निगमन और इसका चित्र बहुत ही मस्त से समझाएंगे, तो वीडियो को आखिरी तक देखते रहना, बहुत आसान है। ठीक है, तो चलो देखते हैं पतले लेंस की फोकस दूरी के लिए न्यूटन के सूत्र का व्यंजक। ठीक है, तो एकदम आसान है, सिंपल। देखो ये न्यूटन का सूत्र, मतलब इसको जो न्यूटन नामक साइंटिस्ट थे उन्होंने दिया है, और इन्होंने कहा क्या, देखो न्यूटन जो थे उन्होंने कहा पतले लेंस की फोकस दूरी के लिए सूत्र दिया है उन्होंने। तो उ-, देखो उन्होंने बताया था, आपको यहाँ पे थ्योरी भी शो हो रही होगी। देखो उन्होंने क्या कहा था, कहा था कि पतले लेंस, मान लो कोई लेंस है, अगर कुछ कुछ दूरियां जैसे प्रतिबिंब की दूरियां और वस्तु की दूरियां होती हैं, अगर वो प्रकाशिक केंद्र से नापी जाए तो उसमें थोड़ी कठिनाई आती है, लेकिन अगर वही वस्त इसके मतलब लेंस के प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस से नापी जाए तो उसमें आसानी होती है। तो उन्होंने इसी पर सूत्र दिया कि मतलब अगर प्रकाशिक केंद्र से नापी जाती है तो दूरी नापने में थोड़ी कठिनता होती है, लेकिन यही दूरी अगर प्रत-, इस लेंस के प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस से नापी जाती है तो उसमें बहुत सुगमता होती है। ठीक है, तो उसके संदर्भ में इन्होंने एक सूत्र दिया जिसे न्यूटन का सूत्र कहते हैं। तो अभी आगे भी आपको अच्छे से थ्योरी समझा देंगे और इसका पूरा सूत्र समझा देंगे। तो चलो देखते हैं, पहले इसको समझो चित्र, फिर आगे समझेंगे। ठीक है, पहले चित्र समझ लो। देखो पतला लेंस बनाना था, हमने एक पतला लेंस बना लिया। ठीक है, अब आपको पता है लेंस में दो फोकस भी होंगे। मान लो इसका पहला फोकस यहाँ पे है जिसका नाम है एफ, ठीक है, यहाँ पे एफ डैश मान लेते हैं इसे। दूसरा फोकस यहाँ पे है जिसका नाम है एफ। ठीक है, मतलब पहले फोकस का नाम है एफ डैश, दूसरे फोकस का नाम है एफ। सिंपल इतनी बात समझ में आई। आप मान लो यहाँ पे कोई वस्तु हम रख दें, यहाँ पे कोई वस्तु रखी है जिसका नाम है ए बी, ए बी आपकी कोई वस्तु रखी है। अब इस वस्तु का हमें क्या बनाना है, प्रतिबिंब बनाना है। तो प्रतिबिंब बनाएगा कैसे, देखो सिंपल प्रतिबिंब कैसे बनेगा आपका। आपको प्रतिबिंब बनाने के लिए क्या चाहिए, दो किरणें आपको भेजनी होंगी, दो किरणें आपको भेजनी होंगी। ठीक है, अगर आप दो किरणें भेजते हो तो आपका प्रतिबिंब बनेगा। तो देखो पहली किरण हम लोग कहाँ से भेजें, पहली किरण मान लो हम लोग इसके फोकस से भेजें। ठीक है, पहली किरण को भेजते हैं यहाँ पर से फोकस से। तो फोकस से जाने वाली किरणें जो होती हैं इस मुख्य अक्ष, देखो ये लेंस है, लेंस की ये जो सीधी जाने वाली रेखा इसे कहते हैं मुख्य अक्ष। तो जो किरण फोकस से जाती है, जो किरण फोकस से जाती है तो फोकस से जाने वाली रेखा मुख्य अक्ष के समांतर निकल जाती है। ठीक है, जो फोकस से जाने वाली किरण होती है वो मुख्य अक्ष के समांतर इस टाइप से निकल जाती है। ठीक है, देखो ये फोकस है आपका, प्रथम फोकस से गई तो पहली किरण को हमने फोकस से भेजा तो फोकस से जाने वाली जो किरण होती है वो मुख्य अक्ष के समांतर सीधी निकल जाती है। ये पहला पॉइंट। फिर देखो, फिर दूसरी किरण को हम लोग भेजते हैं मुख्य अक्ष के समांतर, ये मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष के समांतर भेजते हैं।
तो जो मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरण होती है वो द्वितीय फोकस से होकर निकल जाती है, इस टाइप से ये द्वितीय फोकस से होकर निकल जाएगी और जहां पे टकराएगी वहीं पे आपका जाके प्रतिबिंब बन जाएगा। और प्रतिबिंब कैसा बनेगा, उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। यहाँ ए बी है तो इसको आपको लिख देना ए डैश बी डैश। ये पूरा चित्र कंप्लीट, बस इतना आसान सा चित्र है। कैसे बनाया, सिंपल एक लेंस है पतला जिसकी मुख्य अक्ष की रेखा आपको खींच लेनी है और जो लेंस का बीच वाला पॉइंट होता है उसे कहते हैं प्रकाशिक केंद्र, ठीक है। हमने एक वस्तु ले ली ए बी, ठीक है, वस्तु ए बी ले ली। तो आपको अगर इस वस्तु का प्रतिबिंब चाहिए तो आपको दो किरणें भेजनी होंगी। पहली किरण को हमने इस फोकस से भेजा, प्रथम फोकस से, तो जब प्रथम फोकस से जाएगी तो फोकस से जाने वाली किरण मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती, तो यह समांतर निकल गई। अगर आप दूसरी किरण को कैसे भेजो, मुख्य अक्ष के समांतर, देखो दूसरी किरण को हमने भेजा मुख्य अक्ष ये इसके समांतर भेजा, तो मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरण द्वितीय फोकस से होकर गुजर जाती। देखो मुख्य अक्ष के समांतर गई और इस फोकस से होकर गुजर गई, तो यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बन गया ए डैश बी डैश, वो भी उल्टा प्रतिबिंब बना, ठीक है। तो ये चित्र तो कंप्लीट हो गया भैया। अब आपको न्यूटन बाबा ने बताया क्या वो समझो। देखो ये आपका ओ से एफ डैश तक की दूरी को पहले एफ डैश मान लेते हैं और यहाँ पर इस दूरी को एफ डैश से बी तक की दूरी को मान लो एक्स डैश मान लेते हैं, ठीक है। और ओ से एफ तक की दूरी को एफ मान लेते हैं, ये द्वितीय फोकस की दूरी है, ठीक है। और इतनी दूरी को हम लोग मान लेते हैं एक्स, ठीक है। सिंपल देखो, प्रथम फोकस की दूरी को हमने एफ डैश मान लिया, द्वितीय फोकस की दूरी को एफ मान लिया और यहां से फोकस से इस वस्तु तक की दूरी को एक्स डैश माना और इस फोकस से इस प्रतिबिंब तक की दूरी को एक्स माना। अब जो न्यूटन बाबा थे उन्होंने बताया कि हमें, उन्होंने कहा कि जो वस्तु की दूरी, मान लो वस्तु जो है, अगर देखो अगर आपको वस्तु और प्रतिबिंब की दूरी इस प्रकाशिक केंद्र से नापनी पड़े, वस्तु और प्रतिबिंब की दूरी इस प्रकाशिक केंद्र से नापनी पड़े तो उसमें थोड़ी कठिनाई आती है, लेकिन अगर आप कहीं इस प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस से नापते हो तो उसमें बहुत सुगमता होती है, उसमें बहुत आसानी होती है। और उन्होंने इसके संदर्भ में एक सूत्र दिया और बताया कि यदि वस्तु की दूरी प्रथम फोकस से एक्स डैश हो, वस्तु की दूरी प्रथम फोकस से एक्स डैश हो तथा द्वितीय फोकस से एक्स हो, तो एक्स और एक्स डैश जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, एफ और एफ डैश के, ठीक है, एफ और एफ डैश के बराबर हो जाएगा। तो ये इसका समीकरण है न्यूटन का, एक्स एक्स डैश बराबर एफ एफ डैश के हो जाएगा, ठीक है। कैसे होगा, उन्होंने क्या बताया कि अगर आप प्रकाशिक केंद्र से वस्तु और प्रतिबिंब की दूरी नापते हो तो उसमें थोड़ी कठिनाई आती है, लेकिन अगर आप प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस से नापते हो तो उसमें बहुत सुगमता होती है, उसमें बहुत आसानी होती है। माना कि अगर आपका प्रथम फोकस से वस्तु की दूरी एक्स डैश और द्वितीय फोकस से वस्तु की दूरी एक्स है तो एक्स और एक्स डैश का जो गुणा आएगा वो एफ और एफ डैश के बराबर होगा। यही पतले लेंस के लिए न्यूटन के सूत्र है, ठीक है। आप इस सूत्र का ही आपको डेरिवेशन करके दिखाना है। तो सिंपल ये आपको सिंपल ये आपको सूत्र समझ लेना है, यही सूत्र का डेरिवेशन होगा एक्स एक्स डैश बराबर एफ एफ डैश। तो थ्योरी आपको शो हो गई होगी, ठीक है, कि कैसे होगा कि मतलब अगर आप प्रकाशिक केंद्र से वस्तु प्रतिबिंब नापते हो तो उसकी दूरी नापने में कठिनाई होती है, लेकिन अगर आप फोकस प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस से नापते हो तो उसमें आसानी होती है, ठीक है। तो इतनी बात सिंपल होगी, आप करते इसका डेरिवेशन।
तो इतनी बात तो आशा करते हैं समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और डिस्क्रिप्शन पे प्लेलिस्ट है physics की, उस पर जाके और भी वीडियो देख सकते हो। इसी तरह से मस्त से हम लोगों ने समझा हुआ है, ठीक है। आप देखो आगे इसका डेरिवेशन करते हैं। तो देखो डेरिवेशन कैसे होगा, मान लो यहाँ पे जिस पॉइंट पे टकराई इसको कोई नाम दे देते हैं, मान लो इसको नाम दे दिया हमने, कोई नाम दे दो, पी नाम दे दिया मान लो, और यहाँ पे जिस पे टकराई इसको नाम देते हैं क्यू, ठीक है। इसको नाम दे दिया पी, इसको नाम दे दिया क्यू, ठीक है, सिंपल है। आप देखो क्या लिखते हैं, त्रिभुज ए बी एफ डैश, त्रिभुज ए बी एफ डैश तथा त्रिभुज ओ क्यू एफ डैश, त्रिभुज ओ क्यू एफ डैश समरूप है। ध्यान समझना, समरूप त्रिभुज कौन से होते हैं, देखो समरूप, देखो जैसे ए बी एफ डैश ये है, ए बी एफ डैश, ये बी एफ डैश है, और इसी प्रकार से अगर आप बनाओ क्या, सॉरी चतुर्भुज कहाँ से त्रिभुज बनाना है ना, तो इस टाइप से आपको बना दिया गया। ये आपका है यहाँ पे एफ डैश, यहाँ पे ओ, यहाँ पे क्यू, तो ओ क्यू एफ डैश तथा ए बी एफ डैश क्या है, समरूप त्रिभुज है। समरूप मतलब समान आकार के है, ठीक है। तो समरूप त्रिभुज है तो सिंपल आपको क्या कर देना है, लंब, देखो पहले लंब से इसके लंब से भाग देना है, फिर आधार से इसके आधार को भाग देना है। देखो कैसे, सिंपल पहले लिखा त्रिभुज ए बी एफ डैश तथा त्रिभुज ओ क्यू एफ डैश समरूप त्रिभुज है, फिर यहाँ से लिख देना ए बी, पहले इसकी भुजा लिखो, ये वाली ए बी लंब है ये, देखो इस थीटा के इस कोण के सामने की भुजा लंब होती है, तो ए बी हो गया, और बटे में क्या लिखोगे, इसका वाला लंब ओ क्यू, ठीक है। फिर क्या, इसका वाला आधार बी एफ डैश, और बटे में क्या लिखोगे, ओ एफ डैश। ध्यान से समझ लो कैसे कर रहे हैं, ठीक है। इतना समझ गए तो आसानी से समझ जाओगे। देखो पहले त्रिभुज ए बी एफ डैश तथा ओ क्यू एफ डैश समरूप है, फिर लिखा ए बी भुजा बटे में ओ क्यू भुजा, ये लिखा, फिर लिखा बी एफ डैश बटे में ओ एफ डैश, इतना हो गया, सिंपल है एकदम, आसानी से समझ गए आप। देखो अगर हम बात करें इस ओ क्यू की, तो देखो ये ओ क्यू है, ये देखो ये वाली ओ क्यू है यहाँ से यहाँ तक, और ये ए बी डैश, तो ओ क्यू और ए बी डैश समान नहीं है। क्यों समान है? क्योंकि भैया ये किरणें तो समांतर जा रही, समांतर जो किरणें होती एकदम सीधी ही निकल जाती इस टाइप से, जितनी दूरी यहाँ की होगी उतनी ही दूरी यहाँ की हुई होगी। तो अगर ओ क्यू इतना है तो ए डैश बी डैश भी सेम ही होगा, क्योंकि देखो मुख्य अक्ष की किरण है ये, और ये जो समांतर किरण गई तो समांतर जाने वाली किरणों के बीच की दूरी हर जगह सेम ही होगी। तो यहाँ पे अगर ओ क्यू है तो यहाँ पे आप लिख सकते हो ओ क्यू बराबर ए डैश बी डैश, ठीक है। ओ क्यू जो है किसके बराबर है, ए डैश बी डैश के, तो जहाँ ओ क्यू वहाँ पे लिख देते ए डैश बी डैश, तो ए बी बटे में A dash B dash equal to B F dash upon O F dash, इसे मान लिया समीकरण नंबर एक, सिंपल समझ लो, ठीक है। मतलब ये मुख्य अक्ष है, ये किरण समांतर गई तो समांतर जाने वाली किरणों के बीच की दूरी एक ही होगी, तो ओ क्यू, ठीक है, ओ क्यू किसके बराबर हो जाएगा, ए डैश बी डैश के, तो जहां ओ क्यू वहां लिख दो A dash B dash, simple ये हो गया। आप देखो पहले त्रिभुज का काम हो गया, अब इधर वाले त्रिभुज की बात करते हैं, करते कौन कौन से त्रिभुज, त्रिभुज ओ पी एफ और त्रिभुज A dash B dash F लिखते हैं यहाँ पे, त्रिभुज ओ पी एफ लिखते हैं, त्रिभुज ओ पी एफ कौन कौन सा, ओ पी एफ तथा त्रिभुज कौन सा त्रिभुज? A dash B dash F, त्रिभुज A dash B dash F समरूप है। जैसे उस पे लिखा वैसे इस पे लिख दो, एकदम आसान है यार सूत्र करने के बाद। देखो त्रिभुज ओ पी एफ तथा त्रिभुज A dash B dash F समरूप है, इतना लिख दिया। आप जैसे यहाँ लंब इसका लिया था ए बी बटा ओ क्यू, वैसे यहाँ पे लो ओ पी बटे में ए डैश बी डैश। देखो ध्यान समझो, ओ पी इसका वाला लंब और इसका वाला लंब का भाग दे दो, तो ओ पी बटे ए डैश बी डैश। देखो ये ओ पी और ये ए डैश बी डैश का भाग दे दिया इक्वल टू, अब इसका वाला आधार ओ एफ, ओ एफ लिखा और बटे में, बटे में ये वाला B dash F, B dash F लिख दिया। देखो कैसे, ये वाला ओ पी बटे में ए डैश बी डैश, फिर ये वाला ओ एफ, फिर बटे में बी डैश एफ, इतना लिख लिया आसानी से। आप देखो क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे ओ क्यू बराबर था ए डैश बी डैश के क्योंकि समांतर किरणें थी, वैसे ही यहाँ पे ओ पी बराबर होगा ए बी के क्योंकि ये भी तो किरण समांतर जा रही है, ये मुख्य अक्ष की रेखा, ये समांतर किरण जा रही, तो ओ पी किसके बराबर हो जाएगा ए बी के। तो यहाँ से लिख देते हैं ओ पी बराबर ए बी, ठीक है, ओ पी बराबर ए बी, इस टाइप से बना दो। ओ पी किसके बराबर ए बी के, तो ओ पी की जगह आप ए बी लिख दो, ए बी बटे A dash B dash equal to O F बटा बी डैश एफ। इसे मान लो समीकरण नंबर दो। ध्यान से समझ लो, ओ पी था, ये ओ पी है, ये ए बी के बराबर हो जाएगा, तो ओ पी की जगह ए बी लिख दिया, ए बी बटा A dash B dash equal to O F बटा बी डैश एफ, ठीक है, सिंपल हो गया। आप थोड़ा सा बचा, पूरा डेरिवेशन आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। देखो आप क्या करते हैं, समीकरण एक व दो से यहाँ लिखते हैं, समीकरण एक व दो से, समीकरण एक और दो से कैसे, देखो एक और दो से कैसे, ये समीकरण एक है, ए, ए बी बटा A dash B dash equal to B F dash upon O F dash, यहाँ पे ए बी बटा A dash B dash equal to O F बटा बी डैश एफ। आप देखो इधर वाले पद जो लेफ्ट हैंड साइड मतलब लेफ्ट हैंड साइड मतलब जो आपका बायां पक्ष है, ठीक है, बायां पक्ष जो है सेम है, देखो यहाँ का बायां पक्ष यहाँ का बायां पक्ष सेम है, जब बाएं पक्ष बराबर होते हैं तो दाएँ पक्ष भी बराबर हो जाते हैं। तो लिखना है समीकरण एक और दो से, जब इधर वाला इसके बराबर है तो ये वाला भी इसके बराबर होगा, तो आपको लिख देना बी एफ डैश बटे में O F dash equal to O F बटा बी डैश एफ। ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि भैया इसका जब left hand side, left hand side मतलब बायां पक्ष, और इसका लेफ्ट हैंड साइड मतलब बायां पक्ष, जब इसका बायां पक्ष इसके बाएँ पक्ष के बराबर है तो इसका दायां पक्ष इसके दाएँ पक्ष के बराबर हो जाएगा, तो बी एफ डैश बटा O F dash equal to O F बटा बी डैश एफ। सिंपल हो गया। अब इनकी वैल्यू रख देते हैं और आपका न्यूटन का सूत्र आ गया। देखो बी एफ डैश, ये बी ये F dash, B F dash की वैल्यू एक्स डैश है, लेकिन एक चीज और याद रखना, प्लस और माइनस को ना भूलना। देखो अगर इधर की दूरी रखोगे तो प्लस में लेना है, इधर की दूरी नापना तो माइनस में लेना। देखो कैसे, किरण की दिशा में जो दूरी होती है पॉजिटिव रखते हैं, किरण इधर जा रही है, देखो सारी किरणें इधर जा रही है तो इधर की दूरी पॉजिटिव और इधर की दूरी निगेटिव, तो बी एफ डैश किधर है, इधर है ना किरण से, तो इसे निगेटिव रखना, निगेटिव में एक्स डैश मतलब माइनस का चिन्ह लेना है, बटे में O F dash, O F dash इधर है तो इसकी भी वैल्यू आपको क्या लेनी है, माइनस में माइनस का F dash equal to O F, O F अब इधर है तो इसकी वाली वैल्यू प्लस की लो, इधर की वैल्यू प्लस इधर की वैल्यू माइनस, ओ एफ है ये तो प्लस का एफ बटे में बी डैश एफ कहाँ है, ये बी डैश एफ, ये एक्स, तो एक्स लिख दो। सिंपल, आप देखो यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, माइनस से माइनस काट दो, प्लस हो गया, गुणा कर दो इस एक्स का एक्स डैश से, एक्स इंटू एक्स डैश बराबर एफ इंटू एफ डैश। ये सिंपल भैया आपका आ चुका है न्यूटन का सूत्र, यहाँ से लिख लेना, यही न्यूटन का सूत्र है, यही न्यूटन का सूत्र है। तो सिंपल भैया आपने निकाल लिया X X dash equal to F F dash, यही आपका न्यूटन के सूत्र का डेरिवेशन है। पूरा डेरिवेशन देख सकते हो, एकदम आसान था, ठीक है। तो सिंपल न्यूटन ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि अगर आप प्रकाशिक केंद्र से वस्तु और प्रतिबिंब की दूरी नापते हो तो उसमें कठिनाई होती है, लेकिन अगर आप फोकस से नापते हो तो सुगमता होती है। अगर मान लो पहले फोकस से, लेंस के प्रथम फोकस से वस्तु की दूरी एक्स डैश तथा द्वितीय फोकस से एक्स है तो एक्स इंटू एक्स डैश बराबर होता है एफ इंटू एफ डैश के। यही न्यूटन का सूत्र है, पूरा डेरिवेशन समझ सकते हो। पहले लिखा त्रिभुज A B F dash equal to O Q F dash के, ठीक है, समरूप है। फिर ये लिख दिया, फिर त्रिभुज ओ पी एफ बराबर त्रिभुज ओ पी एफ समरूप है त्रिभुज A dash B dash F, आसानी से निकाला, इतना आ जाएगा। तो एकदम आसान था। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, और डिस्क्रिप्शन पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी class 12 physics की, class 12 केमिस्ट्री की, class 12 मैथ, हिंदी, इंग्लिश सारी विषय की, ठीक है। आसानी से आप तैयारी कर सकते हो। तो okay, thanks for watching this video. Screenshot नहीं लिया तो ले लो।